नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का वेरिएंट business में स्वागत है। आज अगर बात करें दुनिया में सबसे सफल व्यक्ति कौन है तो नाम आता है इलोन मस्क का। आज के वक्त में इलोन मस्क के पास Tesla, SpaceX, Twitter, OpenAI, Neuralink, Boring Company और स्टारलिंक जैसी बड़ी बड़ी कंपनी है। ये सभी कंपनी एक अलग प्रोजेक्ट पर काम कर रही है जो दुनिया के लिए नया होगा। लेकिन इलोन मस्क ही ऐसे व्यक्ति नहीं है जो इन प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, बल्कि बहुत से बिजनेसमैन हैं जो इन प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। यूके में बेस्ड oneweb company Starlink को टक्कर दे रही है। फ्यूचर में इंटरनेट के मामले में इन्हीं कंपनी का बोलबाला होगा। आपके जानकारी के लिए बता दें कि वनवेब कंपनी का मालिक इंडियन है। यह भारत के लिए बहुत बड़ी बात है। वनवेब और स्टारलिंक का बिजनेस लगभग सेम है। तो आज हम बात करेंगे स्टारलिंक और वनवेब कैसे काम करते हैं और फ्यूचर में इनमें से कौन करेगा इंटरनेट की दुनिया पे राज। तो इसके लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के वक्त में इंटरनेट का डिमांड बहुत ज़्यादा है। लगभग पूरी दुनिया में 60% पॉपुलेशन ही इंटरनेट यूज करती है और अगर बात करें इंडिया की तो 48% पॉपुलेशन यूज करती है। इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितने ऐसे जगह हैं जहां इंटरनेट नहीं दी जा रही है। यह एक वाइड एरिया नेटवर्क होता है। ऐसा नेटवर्क है जो किसी देश और महाद्वीपों तक फैला हुआ है। पूरी दुनिया इसे मिली हुई है। जैसे हर देश में डाटा सेंटर होता है जहाँ डाटा कलेक्ट होता है और वह इलेक्ट्रिक सिग्नल के थ्रू एक दूसरे के साथ कनेक्ट रहता है, जिससे पूरी दुनिया का डाटा इंफॉर्मेशन एक दूसरे तक पहुंच सके। इसे दो तरीके से लोगों तक पहुंचाया जाता है, पहला सैटेलाइट के थ्रू और दूसरा ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू। आज के वक्त में ऑप्टिकल फाइबर पूरी दुनिया में जाल की तरह फैला हुआ है, लेकिन यह पहाड़ी जैसे जगहों पर नहीं फैल पाता, तो उसके लिए सैटेलाइट का यूज किया जाता है। वनवेब और स्टारलिंक दोनों ही सैटेलाइट बेस्ड इंटरनेट पर काम कर रहे हैं, जिससे हर जगह इंटरनेट की सुविधा बेहतर किया जा सके। इसके लिए स्पेस में छोटे छोटे सैटेलाइट भेजे जाते हैं। स्टारलिंक के मालिक इलोन मस्क का टारगेट है 42,000 सैटेलाइट लॉन्च करने का, जिससे वह हर जगह इंटरनेट प्रोवाइड करवा सकें। वहीं वनवेब भी लगभग 1200 सैटेलाइट लॉन्च कर दिया है और फ्यूचर में कितना लॉन्च करेगा यह अभी अनाउंस नहीं किया है। अब बात करेंगे इन दोनों कंपनी में से कौन करेगा इंटरनेट की दुनिया पे राज। तो स्टारलिंक के पास अपना खुद का स्पेस एजेंसी है जिसका नाम है स्पेस एक्स। वहीं वनवेब अपना सैटेलाइट दूसरे स्पेस एजेंसी से लॉन्च करवाता है, जैसे Russia space agency, SpaceX, NASA, European space agency और अभी हाल ही में इसरो ने भी लॉन्च किया है। स्टारलिंक के मालिक इलोन मस्क है। वहीं वनवेब का मालिक बहुत से लोग हैं, जैसे 30% शेयर एयरटेल जो कि भारतीय कंपनी है, वहीं 22% शेयर यूटेलसेट कंपनी जो कि यूरोपियन कंपनी है, 17% शेयर यूके गवर्नमेंट के पास है और 17% शेयर सॉफ्ट बैंक के पास है जो कि जापान की कंपनी है। इससे यह पता चलता है कि वनवेब बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है। इन दोनों कंपनी के आने से पब्लिक को बहुत ज्यादा फायदा है। इसके साथ ही इंडियन स्पेस एजेंसी इसरो को भी बहुत फायदा है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। Thank you.